Hello everyone, welcome to our channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे पंचलाइट कहानी का सारांश, जो बोर्ड एग्जाम में 80 से 100 वर्ड में पूछा जाता है। तो आइए इसको काफ़ी आसान तरीके से हम सीखते हैं कि कैसे पंचलाइट कहानी को हम जल्दी से और आसान तरीके से कैसे हम लिखेंगे। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम डाल देंगे हेडिंग पंचलाइट कहानी का सारांश। ठीक है, अब आइए इस कहानी में हम कैसे लिखेंगे इस सारांश को, तो देखते हैं। ठीक है, पंचलाइट रेणु जी द्वारा लिखित एक ग्रामीण जीवन पर आधारित कहानी है। ठीक है, जो पंचलाइट कहानी है वो फणीश्वर नाथ रेणु जी द्वारा लिखित एक ग्रामीण जीवन पर आधारित कहानी है। ठीक है, अब आगे देखिए, पंचलाइट का अर्थ है पेट्रोमैक्स अथवा गैस का लालटेन। ठीक है, मतलब जो पंचलाइट का अर्थ होता है क्या, पेट्रोमैक्स, और जो हम लोग आम मतलब आम बोलचाल की भाषा में उसे क्या कहते हैं, गैस का लालटेन। ठीक है, अब आगे देखिए, गांव में अशिक्षित लोगों की एक टोली है। मतलब जो गांव था उसमें अशिक्षित लोगों की क्या थी, एक टोली थी। ठीक है, जिसने रामनवमी के मेले से एक पेट्रोमैक्स खरीदा। मतलब जब रामनवमी की मेला लगा था वहां पे, तो उन, उन्होंने क्या किया, मिलकर एक पेट्रोमैक्स खरीदा। ठीक है, गांव वाले उसे पंचलाइट कहकर पुकारते थे। ठीक है, मेले में उसका नाम पेट्रोमैक्स था, लेकिन जब गांव वाले खरीद के लाए तो उसको क्या बोलते थे, पंचलाइट कहकर पुकारते थे। ठीक है, आगे देखिए, अब प्रश्न यह पैदा हुआ कि पंचलाइट को जलाएगा कौन। ठीक है, क्योंकि जो पंचलाइट तो खरीदने खरीद लिए हैं और उसको जलाने के लिए वहां पर कोई नहीं था। ठीक है, उसको कोई नहीं जला पाता था। ठीक है, अब आगे देखिए, वहां किसी को भी पंचलाइट जलाना नहीं आता था। ठीक है, केवल गोधन पंचलाइट जलाना जानता था। मतलब जो वहाँ के जितने भी मतलब लोग थे उन उनमें से किसी को भी पंचलाइट जलाना नहीं आता था। सिर्फ वह एक गोधन नाम का जो व्यक्ति था उसे ही पंचलाइट जलाना आता था। ठीक है, अब आगे देखिए, गुलरी काकी गोधन को बुलाकर लाई और फिर गोधन ने पंचलाइट को बिना स्पिरिट के गरी के तेल की मदद से जला दिया। ठीक है, जो वहाँ गुलरी काकी थी एक, ठीक है, वो जानती थी कि मतलब उस गांव में कौन पंचलाइट को जला सकता है, तो उसने मतलब क्या किया, गोधन को क्या किया, बुलवाया। ठीक है, फिर गोधन ने क्या किया, बिना सोचे समझे उसने क्या किया, पंचलाइट को बिना स्पिरिट के, मतलब स्पिरिट होता है ना तेल, बिना उसकी सहायता से सिर्फ गरी के तेल की मदद से ही उसने क्या किया, पंचलाइट को जला दिया। ठीक है, अब आगे, पंचलाइट के जलते ही लोग प्रसन्न हो गए। ठीक है, जब पंचलाइट जला तो क्या हुए, वहां के जो लोग सारे थे वो क्या हुए, प्रसन्न हो गए और गोधन की सारी गलतियां माफ कर दी दी गई और उसको पुनः समूह में शामिल कर लिया गया। ठीक है, जब किसी कारणवश जो मतलब गोधन था वह किसी गलती कोई गलती किया था तो उसको क्या किए थे, जो टोली के लोग थे उसको उस गांव से बाहर निकाल दिए थे। ठीक है, फिर जब जरूरत पड़ी उसको तो मतलब उसने क्या किया, पंचलाइट को जला दिया। फिर उसने गांव वाले प्रसन्न होकर क्या किया, उसको समूह में शामिल कर लिए। ठीक है, ताकि वो भी रहे, ठीक है। फिर क्या किया उन्होंने, कीर्तन फिर से शुरू हो गया। मतलब बिना अंधेरे में कीर्तन तो स्टार्ट नहीं होता है, तो उन्होंने क्या किया, जब लाइट जलना शुरू हो गया तो उन्होंने क्या किया, कीर्तन को फिर से शुरू कर दिया। फिर देखिए, इस कहानी के माध्यम से रेणु जी ने अप्रत्यक्ष रूप से ग्राम सुधार की प्रेरणा दिया है। मतलब जो गांव में किसी चीज़ की सुधार के लिए, ठीक है, तो क्या करना चाहिए, उसके लिए अप्रत्यक्ष रूप से क्या किया, ग्राम में सुधार की प्रेरणा दिया। था मेरा आज का वीडियो जो काफ़ी आसान है और आपको जल्दी से याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप लोग पढ़िए और अच्छे से लिखने का प्रयास करिए। I hope के वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।